शिमला के रिज मैदान पर सवारिया ढो रही या खाली दौड रही एंबुलेंस पर परिवहन विभागने कारवाई की है ऐसी साथ एंबुलेंस के चालान काटे गए हैं रिज मैदान पर आम वाहनों के आने पर मना ही है यहां केवल इमर्जेंसी वाहन ही प्रवेश कर सकते हैं और एम्बुलेंस में केवल इमर्जेंसी की स्थिती में ही मरीज को अस्पताल पहुंचाया जाता है मैं अनिल शर्मा, आर्टी ओ शिमला हमें पिछले कल ही यह शिकायत मिली थी कि रिज और माल रोड का जो यह जो सील्ड एरिया है इन पर कुछ एक एक अम्बुलेंस यात्रियों को डो रही है पैसेंजर्स को डो रही हैं तो एम्बुलेंस जो है वो सिर्फ ऐसे पेशन्स को के पहुआ जरूरी है लेकिन अगर रूटीन चेक वाले जो पेशन्ट्स या फिर ऐसे पेशन्ट जो उनके अटेंडेंट्स हैं उनको घर छोड़ने के लिए और इस तरह से अगर अगर यूज होगी तो मैं समझता हूं कि इससे ज़्यादार दुरुबा के पुनार कुछ भी न रही थी या खाली दोड़ रही थी तो ऐसी गाड़ी उनके हमने चलान किये हैं फर्स टाइम और अगर यह दुबार से इनका चलान होता है तो चलान का अमाउंट पर बढ़ेगा और हो सकता है कि हम इनकी जो गाड़ी है वो भी उपांड कर लेंगा